जी तो वेल्कम बैक कैसे आप लोगों के काम हो गए खतम मेरे काम खतम हो गए हैं लेकिन अब जो है मुझे खाने की तरफ जाना है खाने बनाना है तो उससे पहले जो है मैं अपनी इस वीडियो को कंटीनू करती हूँ आपको मैंने बताया था मॉर्णिंग में कि मैं आपसे बेस वगएरा शेयर करूँगी आज तो यह बेस वगएरा मैंने एक लास वीडियो में आपको दिखाया था जी यह क्राइलाउन की जो है औरियंटल चाइनेज आप जो भी आप लगाना चाहें जो सामला रंग होता है आप उस पर यूज कर सकते हैं इसली तो यहां मैंने देखें औरियंटल लगाई है और यह जो है वो मैंने अपने जो हाथ पे डाक मिशान था मेरा जहां मेरे चोट लगई थी मैंने वहां प्लाए की थी और इसके बाद यह मैंने जो है क्राइलाउन का जो पैन के के उसको में दो से तीन तरीकों से इस्तमाल करते हैं यह देखे मैंने इसको जो है वो कलर करेक्टर कहलाते हैं इस तरह के जो स्टिक्स जो होते हैं जो डाक टोन में होते हैं जो ग्रीन औरेंज और थोड़ा से यह इस तरह डाक कलर में होता है यह कलर करेक्टर के पैंकेक जो है वो गीला किया है और गीला करके मैंने उसी इस्टिक के ओपर डिरेक्ट लगा लिया इस्टिक के ओपर मैंने कोई फांडेशन यूज नहीं किया कोई जो है वो दूसरी इस्टिक नहीं यूज की है डिरेक्ट अपने फेस पे जो है ये गर्मियों के लिए बह तरह नहीं हम बेस को लगाते कभी भी स्किन के उपर रगड़ के हमेशे जो है वो बेस लगाते हैं टैप टैप करके जी इस तरह यह टैप टैप करके हमने जो है इसके उपर इसी तरह फाउंडेशन को लगाने का भी तरीका है स्टिक को लगाने का भी और पैनकीक को भी देख एसी पैंकेक को हम तीन तरीगों से यूज़ करते हैं. मैंने पहले भी आपको बताया. तो इसको जो है, मैंने सिर्फ फेस पॉडर की तरह पख साथ ले लिया है. और एस पॉडर जो है, मैने इसको अपने फेस पर यूज़ करना है. और ये बिल्कुल मेरा natural waste बन गया है देखे कितना अच्छा सेट हो गया है ये और बहुत smooth waste बनता है अच्छा एक तो ये वीडियो की मुझे setting में समझ आती है कि मैं किस तरह बनाऊं वीडियो अच्छा ये केके ब्यूटी डबलू का foundation बहुत ही best बेस्ट है गर्मी सर्दी दोनों के लिए बहुत अच्छा है तो इसको भी मैंने जो है वो बीटी ब्लेंडर से टैप टैप करके ही लगाया है अपने हाथ पे ये इसमें जो है वो आपको all coverage मिल जाएंगी इसमें आपको color character यूज करना नहीं पड़ेगा concealer यूज करना नहीं पड़ेगा या डिरेक्ट अपने face पे लगा ले तो ये एक flawless base आपका बन जाता है एक stick से आपकी सारी coverage हो जाती है आपके dark spots आपके eyes under eye circles जो होते हैं वो छुप जाते हैं और बाद में आप इसके उपर जो है इसी तरह face powder लगा ले अपने complexion का फेर करना है तो फेर का लगा ले आप देख सकते हैं डिफरेंस दोनों में ये इसका है और जो मैंने पहले लगाया था वो तर इस्टिक और crylon pancake के साथ लगाया था मैंने base तो आप लोग मेरे साथ बने रहीएगा मैं आपके साथ इस तरह की मजीद videos लाती रहूंगी तो आप से request एक कि आप लोग अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को जो है वो like, share और subscribe जरूर कीजिएगा और video कैसी लगती आपको comment लाजमी किया करें अच्छा ये miss rose का मेरे पास ivory 3D foundation है ठीक है ये stick की तरह है अच्छा ये थोड़ा सा ना thick form है ये बहुत मतलब thick सा है तो इसको मैंने finger आप brush से भी ले सकते हैं लेकिन finger से जादा अच्छा लग जाता है तो इसी तरह मैंने इसको भ apply कर लिया है अच्छा ये मेरे complexion से काफी fair था आईवरी है आईवरी जो है वो अच्छा खासा fair tone पर यूज होता है तो अभी मेरे पास दो तिन make up की booking है तो फिर ये मैंने एक fair tone में ले लिया था फिर टोन में है मेरे पास और भी तो मैंने का क्यों ना इसको भी try किया जाए इसको अभी तक मैंने try नहीं किया था तो इसकी भी coverage बहुत अच्छी थी बहुत अच्छा ये जो है वो set हो गया था और ये सारा आपको मैं दिखाऊंगी इसको पानी का spray करके भी के base नहीं खराब होगा मेरे client जो है वो इस चीज़ के लिए मुससे बहुत satisfy है कि मेरा बनाय नाश्ते के लिए जाते है ना तो उसी base को जो हम face water लगा लेते हैं अपना face wash नहीं करते हैं तो हमारा जो base है वो overnight भी रहता है बहुत अच्छा इस्टे करता है तो लोग ऐसे भी भाई गुजारा करते हैं कि सुबा नाश्ते में मूध होना ना पड़े जो हमने बारात का make- जो था यह देखें मैंने पानी का spray भी किया है अपना हाद भी इसको पर अच्छा प्रेस कर रही हूँ और देखें base नहीं हटा कहीं से भी बहुत अच्छा stay हो जाता है यह base और waterproof बनाने के लिए जो है आप जो है वो base को जब apply करते हैं आप base को tap करने के बाद जो है एक दफ आप नहीं हुए वो मेरे अपने complexion के थे तो वो इतने जादा white महीं लग रहे तो यह ivory है तो यह जो है वो लग से नज़रा रहा है जी यह है Indian base Indian base बहुत सी लड़किया यूज़ करती हैं बहुत से पॉलर्स में यूज़ होता है यह बहुत कम cost का है और इससे बहुत base यूज़ होते हुए दिखा हैं जो कहते हैं कि हम काशी का काम कर रहे हैं काशी वाला makeup यूज़ कर रहे हैं तो ऐसा कुछ नहीं है वो जितने पैसे लेते हैं उसे साबसी आपके face ने चीज़े भी लगा रहे होते हैं जिसको काम आता है मैं कहते हूँ वो local पे भी काम करके और अगर आपके हाथ जो है वो बेस बनाने में सेट ही नहीं है तो आप ब्रैंड की बेस भी ले आओगे तो आपका हाथ नहीं सेट होगा इस इंडियन ब्राइडर बेस को भी जो है वो मैंने देखें पफ को गीला किया है और पीला करके मैंने इसको अपने हाथ पे अप्लाई कर लिया है आप देख सबते हैं डिफरेंस जो मेरा अपना कॉंप्लेक्शन और जो बेस में अप्लाई कर रही हैं यह 25 नंबर है यह डिफरेंट मतलब कितना डिफरेंट से इन दोनों में और जी यह है फिर उसके बाद हमारे पास आईल कंट्रोल पैनकीक जी यह भी मैंने अभी लोकल है बिल्कुल लोकल है यह लेकिन मैंने सोचा मैं इसको भी ट्राइ करूँ इसका क्या रिजल्ट है ट्राइ करनी चाहिए ज़रूरी नहीं के हम ब्रैंड के पीछे ही भागें ब्रैंड को हमने खुद ब्रैंड बनाया है जब ब्रैंड को लेना छोड़ देंगे ना तो ब्रैंड भी जो है वो लोकल की कीमत पर ही आ जाएगा तो यह देखें यह भी कितना अच्छा एक दफ़ा में ही सेट हो गया ह क्राइलोन इस लगिंद लिगृ सबसे बेस्ट क्राइलॉन वहा हुए लिकिन क्राइलॉन की तो अपनी ही एकrops है और ये बेस भी देख लेए, ये मैंने लोकल बेस, इंडियन बेस जो है, और ये ओईल कंट्रोल बेस जो है, ये दोनों लोकल है, लेकिन ये बहुत बहुत अच्छा स्टेक किया है, इसको भी आप जो है, वो अपलाई कर सकते हो, ये भी मेरे पास जो था, वो डब्ली वन था फेर्टोन में था, ठीक है, आपको मैंने ये सारे पैनकेक और ये बेस जो है, वो लगा कर दिखाए हैं, कि पैनकेक को हम किस तरह ही उज़ कर सकते हैं, पैनकेक को हम तीन से चार तरीकों से इस्तमाल करते हैं, अब ये देखें, ये डर्मा कॉल का फिक्सिंग इस्प्रे है बहुत ही best spray है इसके अंदर जो शाइनिंग है वह आपका बेस जो है वह बहुत ही ज्यादा जो है वह glowing face बनाए पर देता है आपका देखे हैं जहां जहां मैंने apply किया है कितना glow कर रही है वह बाट देखे हैं आपकितना glow कर रहाए है यह बहुत अच्छा है स्टे करता है इसके स्प्रेय के बाद आपको लगाने की जरूरत नहीं रहती कि आपने फेज पे हायलाइटर लगा कर आप अपना फेज एक गम से लाइटे मारता हुआ दिखाए, तो वो भी बुरा ही लगता है बहुत जादा चमकता हुआ फेस भी तो जी ये पैनकेक अब मैं आपको बता रही हूँ पैनकेक को हम और किस तरह यूज़ करते हैं और ये इससे हम ब्राइडल बेस बनाते हैं ब्राइडल बेस इससे बनता है हम स्टेक फार्णडेशन का काम करने के बाद झाल ाइडल बेस बनाते हैं तो मैंने इसंपे thirty six लिया है हमारा जो भी कॉंपलेक्शन क्लाइड का जो भी कॉंपलेक्शन होगा हमने वो कॉंपलेक्शन का नमबर पहले उठाना है फिर पहले फिर जो है हमने उसे एक animales नहीं है तो अभी यह हम आ पहले यह उंप पहले ख्राईध ठेझ यहां जो है मों है फ़िंटि-फाइफ इंडियन बैस लिया है इन दोनों को मिक्स करने के बाद जो है वो मांने की चाले कि यह का फेरह एड़ करते हैं उसमें छाइनिय अच्छ जा जी पहले है पिंका रिजल्ट देख लें कि मैंने उस पे जो है वो फिक्सिंग स्प्रे किया था फिक्सिंग स्प्रे करने के बाद मैंने अपने हाथ पे ये देखे पिंक कलर का टिशू रख कर दिखा है आपको पेस कहीं से खराब नहीं हुआ आप लोगों ने मुझे कॉमेंट लाजनी क करना है कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है मुझे कोई experience नहीं है बोलने का इतना वीडियो इस तरह बनाने का जो मेरे subscriber हैं जिनको मैं जिनको मैने subscribe किया हूआ उन Ebola उनकी वीडियो देख देख कर ही मुझे जो है वो समझने के तरीका आया है कि वीडियो किस तरह बनानी है तो आप लोग जो है मेरे आपको पता है कि मेरे 102 सब्सक्राइबर हो गए है और कल मुझे यूटीब की तरफ से कॉंग्रेट्स का जो है वो मैसेज पिया आया था कि आपके 100 सब्सक्राइबर हो गए है तो 102 हो गए है तो अब आप लोगोंने मेरे 1000 सब्सक्राइबर कंप्रीट करवाने है तो जी यह मैंने मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा सा मैंने डर्मा कॉल का स्प्रेइ फिक्सिंग स्प्रेइ किया था और उसके बाद मैंने थोड़ा सा पानी का स्प्रेइ किया था आप चाहें तो रोज वाटर भी ले सकते है चाहें तो फिक्सिंग स्प्रेइ भी इसमें एड़ करके आप बना सकते है तो इसको हम जी ब्रेश की मदद से हम लगाएंगे ब्रेश की हेल्ट से हम इसको अप्लाई करेंगे तो अभी जाहरे मेरे इस पे जो हो चोटे चोटे बाल भी आ रहे है बाजू पे तो बेस को थोड़ा सा सेट करने में जो है वो प्राब्रम होगी लेकिन ये बेस जो है ये वाटर्प्रूफ बेस आपका बनेगा बहुत अच्छा बेस बनेगा मेरा हाथ किदर जा रहा है कैमरा किदर है समझ नहीं आ रही मुझे तो जी ये आ गए हम कैमरे के सामने तो इसको मैंने ब्लेंडर से जो हो अच्छे से टैप टैप करके ये टैप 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 करके हमने जो है इसको अच्छा सा ब्लेंड कर देना है और ब्लेंड ब्लेंड देखें ब्लेंड करने का क्या मक्सद होता है कि हमने जो बेस लगा है वो उपर फेस पर रखा हुआ के की बेस ना हो वो आपके स्किन के अंदर अच्छे तरीके से पैनिट्रेट हो तो ये देखें आप ये बेस कितना अच्छा इस्ट्री हो गया है और ये वाकई ही गैरंटी आप इस तरह बेस बना है आपको पॉलर जाने की जुरूरत नहीं आपको पॉलर वाला बेस जो है वो घर में ही मिलेगा छोटी छोटी ट्रिक्स होती है टिप्स होती है जो आप जो है वो फॉलो करें तो आपको पॉलर वाला लुग ही घर पे मिल सकता है देखें कितना अच्छा बेस इस्ट्री किया है आपने पहले सिंगल पैन केक लगाया थे आप उसका डिफरेंस देख लें और जो ये लगाया है मेरे हाथ का डिफरेंस देख लें कि कितना अच्छा बेस सैट हो गया है और कोई जादा टाइम नहीं लगा दो से तीन मिनट में आपका बेस जो है वो बहुत अच्छा स्ट्रे हो जाता है तो जी बेस स्ट्रे करने के बाद इसको मैंने थोड़ा सा टाइम दिया तो इसके उपर जो है फिर मैंने टीशू रखा मैंने का फिर टीशू से हम टेस्टिंग कर लें के हमारा बेस सेट हुआ ये देख लेए आप टीशू टीशू पे बिलकुल भी बेस नहीं लगा पिंक कलर का टीशू है आपने टुटोरियल में देखा होगा वाइट कलर का जो टिश्यूर वो रखकर दिखा रहे तो वाइट कलर के तो इतना पता नहीं चलेगा ये पिंग कलर है देखें बेस कितना अच्छा सेट हो गया भी मैंने इसके उपर फिक्सिंग स्प्रेय नहीं किया अब मैंने फिक्सिंग स्प्रेय पे किया है और देखें कितना अच्छा शाइनी बेस बन गया है हमारा आप लोग जब भी मेरी विडियोज देखते हैं थो प्लीस वीडियो को फुल वाँच किया करें और कॉमेंट लाजमी किया करें चाहे उस Daar फो है लेकिन वाई लिख दिया करें खोल के अब आपने पस लाइक मार दिया ऐसे नहीं करना जी ये मिरे पास लोकर जो है वो इसको थोड़े से शाइनिंग स्पार्कलिंग जो है शेड्स है यह देखें इसी बेस के उपर मैंने लगाए तो कितनी अच्छी इनके पिगमेंट बनी है देखें अच्छा इसका जो लुक है आपने देखा होगा वो जो काशी दिखाता है कि वो बहुत आँख जो ह तर रही होती है तो उसका तरीका जो होता है वो आप जो है अपने जो फिक्सिंग इस प्रेय है अपने फिंगर पे थोड़ा सा फिक्सिंग跟 का मातारीं भड़ाणा पड़ाए करेंगे तो आप इसके पिगमेंट आ बहुत ही जँआदाश्टका फिर बहुत असमाते आपको बहुत जादा रगड रगड के लगाना नहीं पड़ता है इसके उपर आपको गलीटर टच नहीं करना पड़ता तो यह बहुत अच्छा देखें जो शेड मैं उठा रही है इक्सेक्ट वही शेड आ रहा है और कितना अच्छा शाइनिंग लुक दे रहा है तो यह लोकल हैं इनके उपर हुदा ब्यूटी का सिर्फ जो है वो आप समझे स्टैंप लगी हुई है तो यह हुदा ब्यूटी के नहीं है यह जो है वो वन फिफ्टी हंडड में बहुत आनाम से मिल जाते हैं मार्केट में तो आप देखें कितने अच्छे से यह ग्लीटरी शेड़् हैं यह ग्रेए कलर कर दिखेंद जाना अच्छा लग रहा है तो आप अपनी आइस पर यह भी अपलाई कर सकते हैं बहुत अच्छा लुक देते हैं आपको पॉलर वाला लुक आप लोग अब अपने घर पे ही बना सकते हैं सिर्फ आपको चीजों जो है वो जो आप चीजे लाते हैं आप उनको उसका यूज अच्छा करना आना चाहिए मैंने ऐसे ऐसे अपनी क्लाइंट्स देखी हैं जिनको मेकप का क्रेज है जिनके पास मेकप मैं काम करती हूँ तो मेरे पास उतना मेकप नहीं है लेकिन उनका शौक है तो शौक का तो फिर क्या कहते हैं पैसे खर्च करने हैं उनको तो उनके पास एक से एक चीज़े लेकिन उनको यूज करनी नहीं आती है तो चले जी आज का मेरा व्लोग यहीं खतम होता है आपको मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज कॉमेंट कीजिएगा लाइक कीजिएगा शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा बहुत जल्ब मिलेंगे दूसरी वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखेगा अल्ला हाफिस